अब हमारे पास एक अनदर एग्जाम्पल है, ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर लिखते हैं सॉल्यूशन गिवन, ठीक है, double integral limit zero to one, zero to one plus में एक्स स्क्वायर, वन अपॉन में एक्स स्क्वायर प्लस में y square d x and d y. हमें इसकी वैल्यू को कैलकुलेट करना है। यहाँ पर लिखें हम अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, ठीक है, यहाँ पर स्टेप फर्स्ट लिखेंगे, ठीक है। अब ज़रा ध्यान से देखिए, यहाँ पर हमारे पास जो लिमिट है, हमारे पास जो लिमिट है ये x के टर्म में अगर यहाँ पर लिमिट है तो ये जाहिर सी बात है कि ये अगर x के टर्म में लिमिट है तो ये जो लिमिट होगी ये y के लिए होगी, यानी कि ये हमारे पास ये इसके लिए है, ये इसके लिए लिमिट है, ठीक है, और ये जो हमारे पास है वो x के लिए है। तो हम क्या करते हैं, पहले इसको y के रिस्पेक्ट में हम इसको इंटीग्रेट करते हैं, क्योंकि मैंने शुरुआत में ही बोला था कि अगर हमारे पास जो लिमिट है वो वेरिएबल है तो हम क्या करेंगे, उसको वेरिएबल वाले को पहले हम इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, ऑलरेडी ये सेपरेटेड है तो हम इसको सॉल्व करते हैं। ज़ीरो टू वन प्लस में एक्स स्क्वायर, ठीक है, वन अपॉन में, इसमें क्या करते हैं हम, वन अपॉन में वन प्लस में एक्स स्क्वायर को हम एज अ कांस्टेंट ट्रीट करेंगे जब हम वाई के रिस्पेक्ट में उसको इंटीग्रेट कर रहे हैं तो, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा डी वाई और यहाँ पे हो जाएगा डी एक्स, ठीक है। तो अब इस चीज़ को हम क्या करेंगे, हम लेट कर लेंगे a, let a equal to, आप कुछ भी लेट कर सकते हो, वन प्लस में एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर ए इक्वल टू क्या हो गया हमारे पास, ठीक है, सॉरी ए नहीं, इसको हम एक्स स्क्वायर लेट कर लेते हैं ताकि हम नॉन जो हमारे पास जो टर्म है उसमें हम इसको इंटीग्रेट कर सकें। तो a square equal to one plus में एक्स स्क्वायर, और हमें अगर ए की वैल्यू कैलकुलेट करनी हो तो हम क्या करेंगे यहाँ पर वन प्लस में एक्स स्क्वायर, वो भी किसमें, स्क्वायर रूट में, ठीक है। चलिए इंटीग्रेट करते हैं। तो यहाँ पर ज़ीरो टू वन, और अब इसको हम चेंज कर देते हैं ज़ीरो टू वन प्लस में एक्स स्क्वायर, तो यही है। इसमें हम क्या लिखेंगे, ए स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर, यहाँ पर डी वाई डी एक्स, ठीक है। अब हम यहाँ पर एक चीज़ बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि अगर हम इंटीग्रेशन करते हैं वन अपॉन में ए स्क्वायर अपॉन में वन अपॉन में ए स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर डी एक्स, तो वो किसके बराबर होता है हमारे पास, वो होता है हमारे पास वन अपॉन में a tan inverse x by a plus में सी, ठीक है। ये हमें मालूम है, यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी यूज़ होने वाला है। तो इंटीग्रेशन ज़ीरो टू वन, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास, वन अपॉन में ए, और यहाँ पर क्या हो जाएगा टेन इनवर्स वाई अपॉन में ए, ठीक है। यहाँ पर लिमिट क्या हो जाएगी, zero to square root of one plus में एक्स स्क्वायर, यहाँ पर डी एक्स, ठीक है। तो I hope कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर क्या होगा, I equal to zero to one, यहाँ पर लिमिट पुट करते हैं हम, तो यहाँ पर वन अपॉन में ए टेन इनवर्स और यहाँ पर वाई की जगह पे हम क्या पुट करेंगे, स्क्वायर रूट ऑफ वन अपॉन में एक्स स्क्वायर अपॉन में ए, और ज़ीरो अगर हम पुट करते हैं तो क्या हो जाएगा, ज़ीरो पूरा तो लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास डी एक्स, यहाँ पर ज़ीरो टू वन। अब यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी हमारे पास कैलकुलेट की हमने, ये, तो वन अपॉन में वन प्लस में एक्स स्क्वायर, यहाँ पर टेन इनवर्स, यहाँ पर वन प्लस में एक्स स्क्वायर अपॉन ए की जगह पे square root of one plus में एक्स स्क्वायर, ठीक है, डी एक्स। अब इससे तो कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा zero to one, one upon में square root of one plus में एक्स स्क्वायर, यहाँ पर क्या हो जाएगा टेन इनवर्स वन, यहाँ पर डी एक्स। अब टेन की किस वैल्यू पर हमारे पास ये वन होता है तो हमें मालूम है, ठीक है, sorry zero to one, one upon में square root of one plus में एक्स स्क्वायर। तो टेन की किस वैल्यू पर होता है हमारे पास, टेन फोर्टी फाइव यानी कि टेन पाई बाई फोर, तो यहाँ पर टेन पाई बाई फोर पर हमारे पास ये वन होता है। तो टेन से टेन कैंसिल आउट, क्या बच जाएगा हमारे पास, zero to one, one upon में वन प्लस एक्स स्क्वायर, यहाँ पर पाई बाई फोर बच जाएगा यहाँ पर डी एक्स, ठीक है। तो I think आपको ये विजिबल नहीं हो रहा, थोड़ा सा मैं इसको ऊपर कर देता हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। तो हमने यहाँ पर आई की वैल्यू कितनी निकाली थी, हमने यहाँ पर आई की वैल्यू निकाली थी zero to one, one upon में वन प्लस में x square pi by four d x, ठीक है। अब पाई बाई फोर यहाँ पर क्या हो जाएगा एज अ कांस्टेंट, यहाँ पर क्या हो जाएगा ज़ीरो टू वन, और यहाँ पर हमारे पास क्या हो जाएगा वन ओवर वन प्लस में एक्स स्क्वायर डी एक्स। अब यहाँ पर हमारे पास हमें मालूम है कि वन अपॉन में वन अपॉन में वन प्लस में एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसकी अगर हम वैल्यू की बात करें तो इसको हमें मालूम है कि किस तरीके से ये होगा। तो हमें मालूम है कि वन अपॉन में वन प्लस में एक्स स्क्वायर का अगर हम इंटीग्रेशन की बात करें तो ये क्या होगा हमारे पास, ये होता है हमारे पास log mod of x plus में सेम वन प्लस में एक्स स्क्वायर, ये होता है प्लस में सी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, I equal to pi by four और इसका इंटीग्रेशन करेंगे वो हो जाएगा log x plus one plus में एक्स स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पर लिमिट ज़ीरो टू वन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा pi by four, limit put करते हैं तो क्या हो जाएगा लॉग वन प्लस वन प्लस में वन का square one square root of two, और यहाँ पर अगर हम ज़ीरो पुट करते हैं तो क्या हो जाएगा हमारे पास, यहाँ ज़ीरो पुट करेंगे ज़ीरो, यहाँ पर ज़ीरो, तो यहाँ पर वन, यानी कि यहाँ पर लॉग ऑफ वन बचेगा, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास I equal to pi by four, यहाँ पर क्या हो जाएगा लॉग, अब हमें मालूम है ना लॉग ए, ए माइनस में लॉग बी किसके बराबर होता है, लॉग ऑफ ए अपॉन में बी, तो यहाँ पे भी वही चीज़ होगा, लॉग ए माइनस में बी तो log of a one plus में square root of two upon में log one which is equal to pi by four log one plus में रूट टू, ठीक है। तो ये हमारे पास आई की वैल्यू आ गई, लॉग ऑफ वन प्लस में स्क्वायर रूट ऑफ टू। तो आई होप कि यहाँ तक आपको समझ में आया होगा, ठीक है।